हम बात करने जा रहे हैं डे 18 की क्वेश्चन के सोल्यूशन की। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, नीट में, जेई में, हर जगह पूछा गया है और जेई एडवांस में भी आया हुआ क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन क्या है? A conservative force acts on a 4 kg particle in x direction. The potential energy is given by U is equal to 40 plus x minus 6 का whole square. X is in meter. If it is at x is equal to 8, then kinetic energy is 30 joule. Then find maximum kinetic energy. देखो ये सिंपल से इस कंसेप्ट पर बेस्ड है क्या कि टोटल एनर्जी का जो सम होता है वो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के सम के बराबर होता है। ये इस कंसेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन्होंने बोला जब x is equal to 8 था तब काइनेटिक एनर्जी 30 थी, तो ये कह रहे हैं काइनेटिक एनर्जी 30 थी तो पोटेंशियल एनर्जी हम निकाल लें तो हम टोटल एनर्जी निकाल सकते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालोगे? x is equal to 8 पर यहाँ वैल्यू भर दो, 8 जैसे ही भरोगे तो ये हो जाएगा 2, तो 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4, तो ये आ जाएगा 44, ठीक है। तो E की जो वैल्यू आ जाएगी 74। तो ये 74 जूल एनर्जी आ जाएगी किसकी? इस पार्टिकल की, ठीक है, टोटल एनर्जी। अब एक बात जान लो, जो ये लिखा है ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा, कोई चेंज होने वाला नहीं। तो इसका मतलब ये बात अच्छे से पता है आपको क्या कि जब E की जो वैल्यू है वही की वही रहेगी। काइनेटिक एनर्जी मैक्स कब होगा? जब पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगा, ठीक है। ये मैक्स तब होगा जब पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू क्या हो जाएगी? मिनिमम हो जाएगी। अच्छा, तो पोटेंशियल मिनिमम कैसे निकालेंगे? देखो जो ये जो फंक्शन दिया हुआ है, ये जो फंक्शन गिवन है, ये वाला जो फंक्शन गिवन है, इसी फंक्शन का अगर मैं मैक्सिमम मिनिमम अप्रोच से सॉल्व करूँ तो मिनिमम मैं निकाल सकता हूँ। मैक्सिमम मिनिमम सॉल्व करने मतलब क्या होगा, मैं du by dx निकालूँ और इसको मैं शून्य के बराबर कर दूँ, तो du by dx निकालेंगे, 0 रखेंगे तो 40 का डिफ्रेंशिएशन आएगा 0, और x minus 6 का डिफ्रेंशिएशन जो का स्क्वायर है उसका डिफ्रेंशिएशन आएगा 2 टाइम्स ऑफ x minus 6। यहाँ अगर du by dx 0 रखा जाए तो हमें मिलेगा x equal to 6। ये x equal to 6 वो पॉइंट है जहाँ पर ये इक्विलिब्रियम में है, मतलब यहाँ पर ये स्टेबल भी हो सकता था, अनस्टेबल भी हो सकता था, मतलब यहाँ पर इसकी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम भी हो सकती थी, मिनिमम भी हो सकती थी। तो अगर मैं इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करूँ, इस वाले फंक्शन को मैं अगर मैं दोबारा डिफ्रेंशिएट करूँ, अगर ये फंक्शन पॉजिटिव आ गया इसका डिफ्रेंशिएशन, तो इसका मतलब क्या है, u की वैल्यू क्या है, मिनिमम होगी, ठीक है। तो इसको मैं दोबारा डिफ्रेंशिएट करूँगा तो यहाँ क्या मिलेगा मुझे, 2 मिल जाएगा। x minus 6 का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो 2 पॉजिटिव वैल्यू आई, इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी। कहाँ, x is equal to 6 के लिए। तो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी वैल्यू रखने के लिए आप x is equal to 6 रखेंगे। जैसे आप x is equal to 6 रखेंगे ये वाला पोर्शन 0 हो जाएगा। तो मतलब मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू में पक्का पता चल गया कितना आ गया, 40 पता चल गया, ठीक है। ये 74 था। तो काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम होगी वो कितनी हो जाएगी ये हमें पता चल जाएगा। क्या आ जाएगा, अभी आप यहाँ से देख सकते हैं इसको 43 34, तो 34 हमारे पास काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, जो कि क्या होगी, मिनिमम होगी, मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम होगी। ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। ये क्वेश्चन हर जगह पूछा गया है, इसलिए इसको आप अच्छे से देख लो और समझ लो, ठीक है।